हलो दोस्तों आज हम बात करेंगे विलियम्स परसेंट आर टेकनिकल इंडिकेटर के बारे में और यह वन अप दो मोस्ट फेमस और मोस्ट रिलाइबल टेकनिकल इंडिकेटर है जिसका यूज बहुत सारे ट्वेडर्स और इंवेस्टर्स बाइंग और सेलिंग दोनों के अगर आप हमारे साथ डिमेट अपन करवाएंगे तो आपको बहुत सारे benefits मिलेंगे जैसे आपको free advisory और technical tips मिलता रहेगा हम आपको portfolio manage करने में भी help करेंगे आप stock या फिर जिरोधा के द्वारा जो भी trading platform provide करवाया जाएगा हम उसका free tutorial देंगे technical और fundamental reports of different company जो कि weekly और monthly basis पे आता वो हम आपको provide करवाएंगे हम आपको trading strategy बताएंगे जिससे कि आप एक independent trader के रूप में काम कर सकते हैं तो अगर आपको demate account open करवाना है तो video के description में link दिया गया उस link पे click करके आप account open करवा सकते हैं या नहीं तो आप हम WhatsApp या फिर email ID पे भी contact कर सकते हैं चलिए अब हम topic पर वापस आते हैं तो सबसे पहले यहां पर हम William percent R technical indicators के बारे में कुछ आपको बता देता हूं William percent R या फिर इसको short में percent R भी बोलते हैं यह एक indicator है जो की oscillate करता है with 0 और minus 100 यानि 0 और minus 100 के बीच में घूमता रहता है और यह आपको कोई भी stocks का weakness और strength बताता है यानि वह stocks सब अपने strength यानि strong point पर है यहां पर आप चार्ट में यह देख सकते हैं यह जो नीचे है वह minus 100 का level है और जो सबसे ऊपर है वह 0 का level है और बीच में जो एक line है वह minus 50 का line है वह middle part है इसके कुछ और details देख लेते हैं यह जो आपको mainly identify करने में help करता है overbought और oversold level यानि यह आ पर जा चुका आपको नहीं पता तो वहाँ पर आप बाई कर लेगे और वहां अपको नुकसान हो सकता तो उस नुकसान से यहा पर बत सकते हैं अगर आप विल्यम्स percent hour indicator आपको बता है तो और आप oversold zone में sell कर देते हैं तो यहां से भी आप उस नुकसान से बत सकते हैं तो यह overbought और oversold level के basis पे यह अपना trading signals generate करता और यह जो indicator काम करता यह particular time period select करता इसका typically जो time period होता वो 14 days का time period होता इन 14 days का time period में यह 3 चीज़ find करता highest point, lowest point और at the end of the 14 days closing price इन 3 चीज़ों के basis पे यह अपना signals generate करता million percent are जो की oscillate करता 0 to minus 100 जो की पहले ही बता चुका और इसमें जो reading होता 0 to minus 20 उसको हम overbought zone बोलते हैं और minus 80 to minus 100 जो reading होता उसको हम oversold zone बोलते हैं तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे देखते हैं तो यहाँ पे आप चार्ट में देख सकते हैं यह नीचे जो minus 100 है उपर है 0 और नीचे वाला चोटा सा white part दिख रहा है वह आपको minus 80 to minus 100 और उसको हम oversold zone बोलते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब भी यह overbought zone में जाता है उसके बाद यहाँ पे नीचे गिटता है और जब भी यह oversold zone में जाता है वहाँ से उपर जाता है तो इसके लिए basically simple सा fund आ ह जब यह oversold zone में जाए उस time आप buy कीजिए जब यह overbought zone में चले जाए वहाँ पे आप कोई भी stocks को sell कर दीजिए इस तरह से आप buying और selling करके profit earn कर सकते हैं अब हम यहाँ पे इसका बता देता हूं %R indicator का construction कैसे होता वैसे इसका तो use होता नहीं है अजकर जितने भी trading platform है उसमें सिर्फ आपको range identify करना माइनस 22 जीरो के बीच में है तो वह overbought zone में है और minus 80 to minus 100 के बीच में तो oversold zone में इसके ज़रूरत नहीं है लेकिन मैं information के लिए बता देता हूं कैसे इसका calculation होता है construction होता तो %R equal to highest high minus current close divided by highest high minus lowest close अब इसमें आपको पहले ही बता चुका हूं तीन चीज highest point है उसको हम note कर लेंगे जो lowest point है उसको हम note कर लेंगे और at the end of the 14 days जो closing price होगा उसको हम note कर लेंगे तो हम highest high minus current low करेंगे divided by highest high minus lowest low करेंगे into minus 100 करेंगे ये %R मेरा आ जाएगा तो अब हम live chart पे चलते हैं और वहां पे आपको बताने कोसिस करते हैं कि williams %R in short %R technical indicators का हम use कैसे करेंगे यहां पर हमने nifty 50 का चार्ट open कर लिया और यह जो चार्ट है और यहां पर हम williams %R indicator को इसमें apply करते हैं यहां पर विलियम %R indicator है इसमें क्लिक करना आपको और इसमें period देख रहे है 14 days यानि 14 days का period है और यहां पर और बॉट माइनस 20 और शोल माइनस 80 इसमें यहां चुका इसको थोड़ा increase कर देते हैं अब आप यहां पर देख सकते हैं यह 20 का line है इसके उपर till 0 यह आपका overbought zone आ जाता और यह minus 80 का line है minus 80 to minus 100 यह आपका oversold zone आ जाता तो यहां पर आपको एक चीज़ simple करना जब यह overbought zone में आ जा यहां पर तो इस time पर आपको buy करना और ज यहां पर कुछ ज्यादा समय के लिए overbought zone में रहा है उसके बाद फिर से यह fall हुआ है जब यह overbought zone में चले जाए तो यहां पर आपको buy नहीं करना और जब यह oversold zone में हो तो यहां पर आपको sell नहीं करना तो यहां पर आपको loss कैसे avoid जागा suppose that आपको यह नहीं पता यहां आप देख रहे हैं stocks उपर जा रहा तो यहां पर आपने क्या किया यहां पर आप कहीं पर आप बाई कर लेंगे जैसे आप बाई करें उसके अगर आप बाई करेंगे तो आप नुकसान में रहें क्योंकि उसके बाद यह one-sided fall हुआ है और फिर से stop loss हिट किया है अब यहां प बाई कर सकते हैं यहां से अगर आप बाई करेंगे तो यह उपर गया है फिर से यहां इंडिकेट कर रहा है कि यह अब बाई नहीं करना और यहां पर देखिए market जादा गिरा नहीं है लेकिन यह निगेटी भी गया यह यह लेबल जो है वह 11,940 के करीब है और यहां जो आय पहले था और बाउड जोन में यह नि 3rd June को यह आज 4th June 2019 यह 3rd June कल यह और बाउड जोन में था आज थोड़ा सा इसमें correction देखने को मिला जिसे यह और बाउड जोन से नीचे आ चुगा है इसके basis पर आप intraday trading नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपको long term call देता है इसके basis पर futures या और फिर options में buy कर सकते हैं या फिर stocks को delivery में buy कर सकते हैं तो same method से आप stocks में भी trading कर सकते हैं on the basis of overbought and oversold zone तो इस तरीके से आप billion percent hour indicator को use करके आप profit earn कर सकते हैं और अपने loss को भी avoid कर सकते हैं तो that's all friends अगर आपको इस वीडियो से related या फिर इस इंडिकेटर से related कोई भी doubt या फिर question है तो आप हमें comment section में पूछ सकते हैं यानि तो आप हमें whatsapp या फिर email id पे भी contact कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद रहे तो इस वीडियो का like जरूर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथी साथ बेल आइकन दबाना ना भूले थैंक्स पर वॉचिंग